और भाई लोगों क्या हाल चाल, स्वागत तुम्हारा VnfTV एक और वीडियो में। तो आज हम बात करेंगे one of the greatest anime of all time the One Piece के बारे में। तो One Piece की रिव्यू आज मैं करूँगा। उससे पहले मैं तुम्हें बताने की कोशिश करता हूँ, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, तो मैं ऐसी ही वीडियोज़ रेगुलरली मिलती रहेंगी। ये One Piece के जो रिव्यू है ये पार्ट वन है, क्योंकि इसको मैं आधा डिवाइड कर दिया। ये टाइम स्किप से पहले की स्टोरी दिखाऊंगा मैं पूरी की पूरी, उस पर उसका रिव्यू है। उसके बाद जो है मैं दोबारा से इसका रिव्यू करूँगा पार्ट टू में। उसके बाद मैं टाइम स्किप के जो बाद की स्टोरी है उसका रिव्यू करूँगा। तो अगर तुम चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन कॉल पर क्लिक करना, तुम्हें वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों शेयर जरूर कर देना। चलो शुरू करते हैं। One Piece की स्टोरी क्या है? One Piece की स्टोरी जो है मंकी डी लूफी के कैरेक्टर के अराउंड घूमती है, जो one of the best main character मैं तुम्हें बोल सकता हूँ। जिसका मकसद है to find a treasure called One Piece, जो गोल्डी रोजर जो पीछे छोड़ के चला गया है, और to become the next pirate king. इसकी पूरी की पूरी जर्नी यही है। अब लूफी इसको अचीव कैसे करता है कैसे नहीं करता है, इसके ऊपर ही पूरी की पूरी जो वो पूरी की पूरी सीरीज़ बनाई गई है, ठीक है। इसके जो है वन थाउजेंड प्लस चैप्टर्स और वन थाउजेंड प्लस एपिसोड आ चुके हैं। एपिसोड में बात करूँ तो one seven one hundred seventy nine episode आ चुके हैं और चैप्टर्स की बात करूँ वन नाइन्टी फाइव चैप्टर्स तक आ चुके हैं। स्टोरी काफ़ी अच्छे तरीके से और ग्रिपी तरीके से आगे बढ़ती है। मैं तुम्हें क्या बताऊँ, इसकी जो वो आर्क्स अलग तरीके से दिखाए जाते हैं और जो जितने भी कैरेक्टर्स हैं, लूफी, ज़ोरो, इतने ज़्यादा अमेजिंग है, मैं तुम्हें क्या बताऊँ। ज़ोरो जो वो पायरेट हंटर है, ठीक है, वो कैसे जो लूफी का राइट हैंड मैन बनता है और फिर उसका सपना है वो बेस्ट स्वॉर्ड्समैन बने। ऊपर से सांजी, सांजी के जो मॉरल वैल्यूज़ है वो कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं तुम्हें बताऊँगी क्या बताऊँ। वो लड़की को कभी नहीं मारेगा, किसी भी लड़की पे हाथ नहीं उठाएगा। क्यों? क्योंकि वो ट्रू जेंटलमैन है, उसने खुद से वादा किया है। ऊपर से अपनी कैट बलगर नामी या थी बोलो जो भी, जो स्ट्रो हैट्स के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि one of the most beautiful girl I have seen in anime. And the fourth one is Robin. Robin का कैरेक्टर भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, इसको बोलते हैं डीमन चाइल्ड, और गवर्नमेंट इससे ज़्यादा ही कुछ लगाव रखता है। और Tony Johnny Chopper is one of the cutest characters, बहुत ज़्यादा अमेजिंग, और इसका शिप का तुम डॉक्टर भी बोल सकते हो और मज़ा आता है, ठीक है, इसको देख के। और the next one is God Usopp. God Usopp की जो लेगेसी है उसका मैं क्या बोलूँ भाई, मतलब कि ज़रूरी नहीं कि तुम सबसे ज़्यादा स्ट्रांग हो, लेकिन उसके बाद भी तुम क्रू में हो और स्ट्रॉन्ग दिखने की कोशिश करते हो। उसके बाद है फ्रैंकी। फ्रैंकी तो इस चड्डी में आदमी, साइबोक टाइप आदमी है और मज़ा है, इसका करेक्टर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद आता है अपने द सोल किंग ब्रुक, हड्डियों का स्केलेटन, भाई क्या बोलो, पर इसकी जो स्ट्रेंथ है और इसकी जो करेक्टर डेवलपमेंट है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और One Piece के एंड में अगर कोई बचा चाहे ना बचा, पर ये ज़रूर बचेगा और ये सभी की डेथ देखेगा। फिर आते हैं जिम्बे। जिम्बे जो है वो बहुत काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग एक फिशमैन करेक्टर है जो फिशमैन मतलब कि समुद्र के अंदर से आता है उसके ऊपर है। वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग करेक्टर, मज़ा आता है उसको देख के। और one of my first favourite character is Shanks, is like a brutal beast. भाई ये क्या आदमी है, इसके पास एक हाथ है, मतलब कि इसको अनफेयर करना पड़ेगा, इसको पावरफुल कम दिखाना तो इसका एक हाथ काट दिया ओडा ने, सोचो तो। और एक करेक्टर और है ड्रैकुला मिहॉफ, काफ़ी अमेजिंग करेक्टर है। जोरो अगर ग्रेटेस्ट स्वॉर्डमैन बनना है तो इसी को ही हराना पड़ेगा और कोई नहीं। और एक और करेक्टर है हमारे पास the marine hero Monkey D Garp, Luffy के ग्रैंडफादर, जो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग करेक्टर है। काफ़ी अच्छे तरीके से लिखा गया है इस करेक्टर को और काफ़ी ज़्यादा ही स्ट्रांग है लूफी से अभी भी। तो लूफी की जर्नी शुरू होती है, मैं तुम्हें बताऊँ, एक आर्क से, जहाँ आता है ईस्ट ब्लू सागा, जहाँ पे जो है पायरेट हंटर जोरो से मिलता है वो, उसके बाद जो है वो बगी वुगी से मिलता है, उसके बाद वो सब का इंट्रोडक्शन होता है, कैप्टन कुरो का इंट्रोडक्शन होता है, जितने भी करेक्टर्स हैं वो सारे के इंट्रोडक्शन होते हैं। सांजी का इंट्रोडक्शन भी इसी आर्क में होता है आगे जाके। उसके बाद जो तुम्हें नामी का इंट्रोडक्शन मिलता है और जोरो और मिहोक की फ़ाइट भी देखने को मिलती है तुम्हें इसके अंदर, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा मोमेंट था मेरे लिए। और वहाँ से तो भाई जोरो के लिए respect, hats off to man. Sanji जो वो क्रू को ज्वाइन करता है उसके बाद, उसके बाद धीरे धीरे करके जब स्टोरी आगे बढ़ती है, फिर वो फिशमैन आर्क आता है, जो आरलोंग पार्क जो आर्क है वो आता है, वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग था, इमोशनल था। नामी की जो बैक स्टोरी थी वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। बगी भी तुम्हें बीच बीच में देखने को मिल जाता है, Buggy is my one of the favourite characters. Zoro देखने को मिल जाता है, फिर नामी भी देखने को मिल जाती है। उसके बाद धीरे धीरे करके उनका एडवेंचर्स आगे बढ़ते हैं। उसके बाद जो वो वॉरशिप आर्क आती है जो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग थी, मज़ा आता है उसको देख के। उसके बाद अरबास्टा आर्क चलने की कोशिश करती है जो काफ़ी ज़्यादा धीरे धीरे करके जो आगे बढ़ती है, क्योंकि जो वीवी आ जाती है। फिर जो सबसे बड़ा इंट्रोडक्शन आता है मिस संडे, और मिस संडे जब आती है तो मज़ा आता है देख के उसको कि भाई वो सबसे स्ट्रॉन्ग दिखाई जाती है। और फिर दूसरी तरफ जो कोबी का कैरेक्टर था वो भी इन्वॉल्व होने की कोशिश करता है धीरे धीरे करके, ठीक है, मज़ा आता है उसको देख के भी। फिर वीवी जो है, फिर एक सीन ये था भाई पूरे One Piece में मज़ा आया उसको देख के, जब नामी जो है बीमार पड़ रही थी तो नामी को बचाने के लिए लूफी ने अपने हाथों के नाखून निकाल के पहाड़ तक चढ़ दिया था भाई, एक पूरा का पूरा नामी को बचाने। उसके बाद जो टोनी टोनी चॉपर का इंट्रोडक्शन होता है जो एक बहुत डिसेंट था और मज़ा आता है। ही is just like बोल सकते हैं उसको कि is a food replacement की फूड रिप्लेसमेंट जैसे सांजी ने बोला था। उसके बाद अल्वेस्टा आर्क स्टार्ट होती है। उसके बाद जब एस की एंट्री होती है, पॉर्गस्टी एस लूफी का ब्रदर, मैं खुद शौक था, मज़ा आया देख के उस एंट्री को। उसके बाद जो है धीरे धीरे करके कैरेक्टर्स इंट्रोडक्शन होती रहती है।
मिस संडे एंड क्रोकोडाइल की इंट्रोडक्शन होती है, लूफी का करेक्टर इंट्रोडक्शन होती है और क्रोकोडाइल और लूफी की जो फाइट होती है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग थी। उसको देख के काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है। धीरे धीरे करके सीरीज जब ग्रो होने की कोशिश करती है तो शीगी, स्मोकर जितने भी करेक्टर्स हैं और वी का जो लास्ट गुड बाय था काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग था। धीरे करके आ करेक्टर आर्क जो आगे बढ़ती है और उसके बाद जो है वो नेक्स्ट मूव ऑन करती है एक ऐसी आर्क की तरफ जिसका रेफरेंस हम उस टाइम पे बिल्कुल भी नहीं समझ पाए, लेकिन उसका नाम था साइकीपिया। साइकीपिया जो आर्क थी वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग थी। उसके रेफरेंस अभी तक मिलते हैं कि जॉय बॉय कौन था। सबसे ज़्यादा रेफरेंस जो है वो जॉय बॉय के इस आर्क में देखने को मिल जाते हैं, लूफी के जॉय बॉय बनने का, जब उसके हाथ में इतनी बड़ी जो सोने की बॉल बांधी गई है आर्निल के द्वारा, और आर्निल का वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था, लेकिन जब धज्जियाँ उड़ गई थी जब उसके ऊपर काम नहीं कर रहा था। और तब one of the best arcs of One Piece water seven arc. भाई लिटरली इसमें कितने ही ज़्यादा गूज़बम्प मूवमेंट है। उसप और लूफी की फाइट, फ्रैंकी का इंट्रोडक्शन, फ्रैंकी के घर पे जब अटैक करते हैं लूफी का रोना, फ्रैंकी के घर पे जब अटैक करते हैं ना, और फिर उसका जो है वो रॉबिन का जो है क्रू को छोड़ना, फिर जो है वो रॉबिन का जो है वो जो मेयर है वहाँ का उसको मारना, फिर जो जितने भी करेक्टर रॉब लूची जो आता है, वो माय गॉड यार ये हवा में कैसे उड़ रहे हैं, कौन सी मून वॉक कर रहे हैं भाई लिटरली। और फ्रैंकी की जो बैक स्टोरी दिखाई जाती है भाई यार लिटरली हमारे हर करेक्टर की, चाहे जोरो की, चाहे लूफी की, चाहे नामी की, चॉपर की, रॉबिन की, जितनी भी स्टोरीज थी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग थी। और वाटर पार्क जहाँ ख़त्म होता है उसके बाद शुरू होता है अपना एनिस लॉबी और ट्रेन वाला सांजी के जो फाइटिंग सीक्वेंस थे, I love that, literally love that. उसके बाद आती है अपनी सोल किंग की एंट्री होती है, सोल किंग लेकिन ऊसा भी होता है, लेकिन इस लूफी और चॉपर को नहीं लगता क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा उनका बोलूँगा। फिर एनी लॉबी शुरू होती है, लूफी गियर टू में ट्रांसफ़र होता है, और रॉबिन का जो भाई उसने बोला था ना, do you want to live Robin, tell me, yes I want to live. और रॉबिन की जो बैक स्टोरी वो भी काफ़ी ज़्यादा डिप्रेसिंग टाइप की स्टोरी है। उसके बाद धीरे धीरे करके आगे बढ़ती है और सभी कैरेक्टर से रॉब लूची को हराता है। उसके बाद जो है वो धीरे धीरे करके आगे बढ़ती है, सभी को जितने भी कैरेक्टर सारे जो है, और सांजी पहली बार दिलाबले जाम्बे यूज़ करता है और जोरो जो असुरा को यूज़ करता है। सोल किंग जो रॉबिन को बचाता है, रॉब रॉब लूची को हराते हैं। उसके बाद जो है वो आगे बढ़ जाती है स्टोरी। और भाई literally I never expect the legend Oda sir to, मतलब कि मैं एक शिप एक जलने पे रोया हूँ लिटरली, तुम भी रोए होंगे। उसके बाद जो है गाप का इंट्रोडक्शन होता है और गाप को इंट्रोड्यूस किया जाता है उसका ग्रैंडफादर और ड्रैगन को उसका बाप द रेवोल्यूशनरी, और शैंक और शैंक्स और वाइट वीड का भी एक थोड़ा सा क्लिप दिखाया जाता है कि एस को रोको, वो नहीं रोकते हैं। फिर हमें स्ट्रॉ हैट्स की जो एक नई शिप देखने को मिलती है जिससे वो रहता है थाउजेंड सनी, और जो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग शिप है, जो आज तक भी वही शिप चल रही है लेटेस्ट चैप्टर तक भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग शिप थी और मज़ा आता है उसको देख के। धीरे धीरे करके स्टोरी आगे बढ़ती है और स्टोरी जब आगे बढ़ती है तो हम नेक्स्ट आर्क पे जाते हैं जिसका नाम है थ्रिलर पार्क।
जो एक काफ़ी ही ज़्यादा अमेजिंग आर्क बन जाती है धीरे धीरे करके और मज़ा आता है उस आर्क को देखने के लिए। उस आर्क में हमें जो है वो सोल किंग याहू यू हो हमारे ब्रुक की इंट्रोडक्शन होती है और ब्रुक की जब इंट्रोडक्शन होती है, पेरोना की इंट्रोडक्शन होती है केको मोरिया की इंट्रोडक्शन होती है और काफ़ी ज़्यादा अच्छे विलेंस की इंट्रोडक्शन होती है और उन सभी को देख के जो है मज़ा भी आता है। और जितनी फ़ाइट थी और उसके साथ जो फाइट थी, लूफ़ी का जो ट्रांसफॉर्मेशन था, जितनी और इस आर्क में सबसे एक सबसे अच्छा मोमेंट मैं बोलूँगा वो था ज़ोरो का nothing happen what happen here nothing happen जब वो लूफ़ी का सारा का सारा पेन खुद के ऊपर लेता है one of the greatest scenes I have seen और ज़ोरो उस टाइम से भी फिर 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 फेवरेट ही हो गया। और ब्रुक की भी थोड़ी सी इसमें बैक स्टोरी दिखाई जाती है। और एक एक बैक स्टोरी है जो काफ़ी ज़्यादा डिप्रेसिंग और लूफ़ी ने सभी को इकट्ठा किया और उसके बाद फॉक्सी भी देखने को मिलता है तुम्हें। फॉक्सी के बारे में भूल ही गया मैं तुम्हें बताने के लिए, वो भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग सा करेक्टर है। उसके बाद थोड़ी थोड़ी तुम्हें दिखाई जाती है और आगे जब जब स्टोरी बढ़ती है तो बढ़ती है हमारे सेलेस्टियल ड्रैगन्स के ऊपर। सेलेस्टियल ड्रैगन्स को पहली बार दिखाया जाता है कितने क्रूअल हैं। वही गवर्नमेंट जो है उन्हीं के अंडर काम करती है, उन्हीं के लिए वो बचाने के लिए सब कुछ करती है, तो क्यों करती है? और क्रूल रियलिटी दिखाई जाती है जब One Piece की। मैं खुद शौक था भाई कि One Piece में भी ऐसा कुछ हो सकता है। वो क्यों One Piece एक पॉजिटिव एनिमे था मेरे लिए, लेकिन भाई जब क्रूड रियलिटी दिखाई जाती है, डार्क किल सिल्वर रैली की एंट्री होती है, जो मतलब कि पायरेट किंग के राइट राइट हैंड मैन था, फिर किज़ारू की भी एंट्री होती है इसमें, रेली लूफी को कैसे बचाता है, फिर जो है सारे के सारे स्ट्रॉ हैट्स कैसे सेपरेट हो जाते हैं, फिर हमारी जो है most beautiful of girl of the One Piece Boa Hancock की भी एंट्री होती है इसमें। और जब बोआ हैनकॉक की एंट्री होती है, the snake Amazon lily arc चलता है, वो भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग था। और लूफी का जो वहाँ पे ट्रू नेचर दिखता है भाई, लिटरली मज़ा आता है, मतलब कि क्या भयंकर को जो उस पर उससे प्यार हो जाता है लिटरली। उसके बाद जो आर्क आगे बढ़ती है और एनी एम्पल डाउन पे बढ़ती है, क्योंकि उसको एस को बचाना है, क्योंकि एस का जो एग्जीक्यूशन होना है, क्योंकि ब्लैक बियर्ड ने उसको कैप्चर कर लिया है। तो भाई क्या चलती है यार वो बग्गी और लूफी का कोलैबोरेशन, मैगलेन मैगलेन का मैं करेक्टर कभी भूल नहीं सकता भाई, वो ब्लैक बियर्ड को हरा सकता है झटके में उस वक्त। और इसमें तो मैं बॉन क्ले भी देखने पड़ता है, मिस्टर टू मिस्टर थ्री दोनों देखने को मिलते हैं। और बॉन क्ले ने इसमें जो सेक्रीफाइस किया था, इस कांट बी फॉरगिवन यार, कभी भूल नहीं सकता। तो गॉड है वो यार पूरा आदमी। और क्या इसमें तो मैं एवा कॉप और जिम्बे भी, जिम्बे का भी फर्स्ट इंट्रोडक्शन वो ज्वाइन नहीं करता क्योंकि वो सिर्फ लूफी का साथ देता है इसको बचाने के लिए। वो ब्लैक बियर्ड और लूफी का कन्फ्रंटेशन भी होता है, बगी भी आता है उसमें, लेकिन धीरे धीरे करके आज वो आर्क आगे बढ़ जाती है। उसके बाद जो है वो बाकी जितने करेक्टर्स हैं वो दूर दूर पड़े हुए हैं, जैसे रॉबिन वो। लेकिन उसके बाद आती है हमारी थ्री एडमिरल्स की एंट्री, अकीनू, ओकीजी, किजारू, रेनसन गोकुर और मार्को वाइट वीट पायरेट्स जो जो है वो काम कर रहे हैं इसको बचाने के लिए। लूफी जब स्काई से कूदता है नीचे, ओह माय गॉड यार, वो क्या मज़े देता है पूरा का पूरा। और फिर बायो हैंकॉक भी फाइट करती है सभी से। और जो है वो end of the day black beard जो है वो अपनी पूरी पावर दिखाने की कोशिश करता है, लेकिन जो अकीनू है, अकीनू जो है वो ऐसी चीज़ करता है जो मैं कभी एक्सपेक्ट नहीं करता था। पर ये और क्रोकोडाइल ने भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प की, ठीक है, एस को बचाने के लिए दो बार हेल्प की, पर वो चीज़ होती है जो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, एस की डेथ। और इस पर मैं क्या बोल मतलब कि पूरी एनिमी कम्युनिटी भी रोई होगी यार। बट भाई वाइट वीट की भी साथ में डेथ होती है और ये प्रूव करती है कि वो जो है कोई भी स्कार नहीं था उनकी बैक में पूरी लाइफ टाइम में। और होती है फिर शैंक्स की एंट्री, और वो एक बार जब बोलता है वॉर एंड, तो वॉर होती है एंड। और वन ऑफ द मोस्ट, और फिर लॉ जो है वो लूफी को ले जाता है, उसके बाद वो ट्रेन करता है कहीं जाके। और फिर सबसे one of the best arc मैं बताऊँ पोस्ट वॉर का, कि जब लूफी, साबो और एस का जो बचपन दिखाया जाता है वो वन ऑफ द मतलब कि तुम अगर डिप्रेशन में हो ना तुम्हें वो जाके आर्क देखना चाहिए यार, क्या मज़े आएंगे, तुम हंस हंस के मर जाओगे। मैं खुद हंस हंस के जो मेरा पेट दुख गया था इस आर्क को देखते देखते, मज़ा आता है इस आर्क को देखने के लिए। फिर जितने जितने धीरे धीरे करके स्टोरी आगे बढ़ती है और लूफी जो है वो रियलाइज़ होता है कि उसका क्रो भी तो है उसके साथ, अभी एस चला गया तो क्या, पर इसकी वो डेथ को भी भूल नहीं पाता है। सभी डिसाइड करते हैं कि दो साल बाद मिलेंगे वो साको, साको बढ़िया सावोडिया आर्क में उधर दोबारा से मिलेंगे। उसके बाद जो है वो सारे के सारे ट्रेन करते हैं, जोरो मिहोक के साथ ट्रेन करता है, सोल किंग ट्रेन करता है, सांजी एवा मेन, एवा मैनहोक के साथ ट्रेन करता है आई थिंक, और लूफी जो है वो रेली के साथ ट्रेन करता है। और यही स्टोरी हो जाती है प्री टाइम स्किप की ख़त्म। मैं बोलूँगा it's the one of the greatest story I ever watch ना। और इसमें इतने ज़्यादा गूज़बम्प मोमेंट्स थे, इतने ही ज़्यादा इमोशनल मोमेंट्स थे, मैं कभी नहीं सोच सकता मैं एक शिप के लिए रोऊंगा, पर मैं रोया। मैं कभी नहीं सोच सकता था मैं इतनी अच्छी बैक स्टोरीज देखूंगा, इतनी अच्छी फाइट्स देखूंगा। और मैं one of the best arc बोलूँ तो सीरियसली वो मरीन फोर्ड ही थी जो one of the best fights देखने को मिलती हैं, इतने ज़्यादा करेक्टर इंट्रोडक्शन देखने को मिलते हैं, वाइट वीट की ट्रू पावर देखने को मिलती है, एडमिरल्स की, लूफी की जब तीनों एडमिरल के सामने एंट्री होती है वो नेक्स्ट लेवल पे ही जाती है, उसका तो कोई कंपैरिजन ही नहीं था। और ज़ोरो के लिए तो मैं क्या ही बोलूँ भाई, nothing happen, what happen here, nothing happen, वो सारा का सारा पेन लेता है। और उसके बाद जो जितने भी कैरेक्टर्स थे, का सांजी हो गया, जितना नामी हो गया है, शैंक्स हो गया, जितने भी कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग थे, मज़ा आया देख के। इसमें तो मैं डॉफ्लामिंगो भी देखने को मिलता है, मैंने उसके बारे में बताया नहीं। और कुमा भी देखने को मिलता है जो नथिंग हैपन वाला सीन में था और स्ट्रॉ हैट को अलग करता है। जितने भी कैरेक्टर्स है और भी देखने को मिलते हैं, मज़ा आता है सभी को देख के। और कॉपी का भी काफ़ी ज़्यादा, कॉपी नहीं बोल रोकी थी एक्चुअली, बस शैंक्स आने आके तलवार से रोक लिया था, कॉपी को बचा लिया था। उसका कैरेक्टर भी अच्छा ही था, मज़ा आया देख के। अब इसका तो मैं पार्ट टू देखना जल्द से जल्द, तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दो। मैं जल्द से जल्द इसका पार्ट टू लाने की कोशिश करूँगा। और see you then for now, love you guys. और तुम्हारे लिए वीडियो बनाता हूँ तो प्लीज़ अगर तुमने One Piece नहीं देखा तो जाके तुम देख सकते हो। Is my personal recommendation for you, watch One Piece.